जो लोग सिक्सटी सेवन्थ का मेंस देने वाले हैं या फिर जो उसकी तैयारी कर रहे हैं, आप जानते हैं कि आपके लिए सत्तर पचहत्तर दिन बचा है सिर्फ, और आपका प्री का रिजल्ट चौदह नवंबर तक आएगा। उसके बाद आपके पास डेढ़ महीना करीब बचेगा अपने मेंस की तैयारी को पॉलिश करने के लिए। तो मेंस की तैयारी में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो यही होता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे पूछे गए। और देखिए, कई बार क्या होता है कि लोग ये देख लेते हैं कि कैसे क्वेश्चंस आए, क्या ट्रेंड था, बट सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि आप उस चीज़ से क्या सीख रहे हैं, कुछ सबक ले रहे हैं। आप सिक्सटी सिक्स का मेंस देखोगे तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सीखनी चाहिए वहाँ से, और वो सबक जो है, वो लेसन जो है आपका एक सौ एक परसेंट सिक्सटी सेवेंथ में या फिर सिक्सटी एट्थ में हेल्प करेगा। बिकॉज क्या होता है ना कि जब चीज़ें आप नहीं सीखते हो तो आप बार बार सेम गलती रिपीट करते हो, और जब सेम गलती रिपीट करते हो तो आपका रिजल्ट भी सेम आता है, और फिर ये साइकिल चलती जाती है इसी तरह। कई बार पता ही नहीं चलता हमको कि हमारी गलतियाँ कहाँ हो रही हैं। तो इस वीडियो में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर करूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट लेसन शेयर करूंगा जो आप सिक्सटी सिक्स से सीख सकते थे, और अगर आप ये चीज़ इंप्लीमेंट कर लिए तो एक सौ एक परसेंट आप इसका रिजल्ट देखोगे कि सिक्सटी सेवन आपका कितना पॉजिटिव जाता है। यहाँ मैंने टोटल पाँच पॉइंट लिखे हैं। इसके साथ ही मैं आपसे प्रीवियस ईयर पेपर भी शेयर करूंगा, उनमें बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी चाहिए थी, और अगर अभी तक आपने उस चीज़ को नहीं नोटिस किया है तो अभी से आप नोटिस करना शुरू करिए। साथ ही मैं आपसे कुछ रिजल्ट शेयर करूंगा, उससे भी आप बहुत चीज़ें सीख सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट यह है कि आपको अपना फाउंडेशन हमेशा स्ट्रांग रखना है। फाउंडेशन स्ट्रांग रखने से तात्पर्य यह है कि जो भी चीज़ें आप पढ़ें उसको सुपरफिशियल मत पढ़िए। चार पेज का नोट्स आपको मिला, आपने देखा, आपने रट लिया और जाके आप एग्जाम में लिख दिए। आप नोट्स को भी पढ़िए तो उसको समझ के पढ़िए कि ये लाइन यहाँ पे क्यों लिखी गई है, ये लाइन का मतलब क्या है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, ये देखिए आपके कास्ट सेंसस का नोट्स है, जो मैंने कल बताया था आपको कि मैं आपको काफ़ी टॉपिक्स के नोट्स प्रोवाइड करूँगा। कुछ टेलीग्राम में इशू चल रहा है इसलिए मैं pdf अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ, बट आज शाम तक मैं अपलोड कर दूंगा pdf. तो ये कास्ट सेंसस जो इस साल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उसका टॉपिक है ये, ठीक है। अब क्या है कि दो तरीका है पढ़ने का, या तो आप सिंपली इसको रट लीजिए, पूरा रट लीजिए चार पेज और जाके वहाँ पे उतार दीजिए। बट दूसरा तरीका यह है कि आप थोड़ा समय दीजिए टॉपिक्स को, थोड़ा समझिए। आपके पास नोट्स यहाँ पे है, बट इस चीज़ को आप गूगल कर सकते हैं कि बेसिकली कास्ट सेंसस है क्या। मैंने ऑलरेडी बहुत चीज़ें यहाँ एड्रेस कर दी हैं कि इंडिपेंडेंस से पहले क्या इश्यूज थे, उसके बाद इंडिपेंडेंस के बाद क्या इश्यूज थे, अभी क्या करंट इंसिडेंट चल रहे हैं, ये सब चीज़ें आप पढ़िए। बट आपको ये टॉपिक समझ के पढ़ना है, सिर्फ आप रट नहीं सकते हो, बिकॉज हो सकता है कि क्वेश्चन डायरेक्टली कास्ट सेंसस पे ना आए, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट आ जाए, कुछ घुमा के आ जाए, तो वहाँ पे आपको आंसर बनाने में बहुत प्रॉब्लम होगी। और यही रीज़न है कि जी एस टू हो गया, जी एस टू में मार्क्स बहुत कम उठते हैं, बिकॉज आप पॉलिटी सेक्शन देखिए, आप इकोनॉमी GEOGRAPHY का सेक्शन देखिए, आप साइंस एंड टेक का सेक्शन देखिए, उनमें आजकल क्या हो रहा है कि क्वेश्चन थोड़े घुमा दे रहे हैं, थोड़े ट्विस्ट कर दे रहे हैं, डायरेक्ट आपसे कुछ चीज़ें नहीं पूछी जा रही हैं और वहाँ पे मार्क्स उठाना मुश्किल हो जा रहा है। इसीलिए जब आपका बेसिक सही होगा किसी पर्टिकुलर टॉपिक्स को लेके तो उस पर कैसा भी क्वेश्चन आएगा आप आराम से आंसर कर दोगे। तो पहला पॉइंट आपको ये याद रखना है कि कोई भी टॉपिक पढ़ते वक्त अपना बेसिक स्ट्रांग रखिएगा, सिर्फ रट्टाफिकेशन से काम नहीं चलेगा।
दूसरा ये है कि कोई भी सेक्शन को इग्नोर नहीं करना है। आपके जी एस वन में तीन सेक्शन आते हैं, हिस्ट्री के, स्टैट के, उसका करंट अफेयर के। उसी तरह जी एस टू में तीन सेक्शन आते हैं, आपके POLITY के, इकोनॉमी GEOGRAPHY के और लास्ट में साइंस एंड टेक के। आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि मैं दो सेक्शन अच्छे से पढ़ लेता हूँ और तीसरे को थोड़ा सा कम पढ़ता हूँ या फिर इग्नोर करता हूँ। ये रिस्क बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि क्या होता है कई बार आप तैयारी कर लेते हो अच्छे से, उसके बाद भी आप उस पर्टिकुलर सेक्शन के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हो। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ इस साल के लिए। जैसा आप ये देखिए, जी एस वन का पेपर था, जी एस वन में सेक्शन वन जो था वो काफ़ी ईजी आया था, तो सेक्शन में मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। उसी तरह बहुत लोग क्या है कि स्टैट को अच्छे से नहीं पढ़ते हैं बिकॉज उनका बैकग्राउंड नहीं होता या फिर उनको टफ लगता है। बट ट्रस्ट मी, स्टैट को थोड़ा सा टाइम देंगे, मात्र एक हफ्ता आप स्टैट को दे दिए ना तो आप बहत्तर में से बहत्तर स्कोर कर सकते हैं। केवल चार टॉपिक आपको पढ़ने हैं, परसेंटेज, रेशियो, प्रोपोर्शन, एवरेजेस और प्रॉफिट एंड लॉस। इन चारों को मास्टर करने के बाद बहुत आराम से आप स्टैट का कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। मैं स्टैट पे एक दो क्लास लाऊंगा ताकि जो आपके अंदर फियर है वो खत्म हो जाए। तो बहुत लोग स्टैट को अच्छे से नहीं पढ़ते, मान लीजिए आप स्टैट को इग्नोर करते इस साल। इसमें आप सेक्शन टू देखिए, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा था कि बायोफ्यूल स्टारडस्ट 1.0, ये जो क्वेश्चन है वो पीटी में आने लायक है, मेंस में आने लायक ये क्वेश्चन है ही नहीं। और इस क्वेश्चन की वर्डिंग भी जो है वो भी बहुत बेकार तरीके से की गई है, इस पे आप 400 वर्ड लिख ही नहीं सकते हो। और बहुत लोगों का इसी वजह से सेक्शन टू जो है वो खराब हो गया था, बिकॉज उनको इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम हुई थी। इसके बाद आप ये क्वेश्चन देखिए नाइन्थ वाला, इसमें आपसे स्पेसिफिकली पूछा था आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के बारे में। इसमें भी लोगों को पता नहीं चला कि रोजगार योजना क्या होता है, तो उन्होंने बाकी चीजें लिख दी, तो ये भी क्वेश्चन उनका गड़बड़ हो गया। उसके बाद आपके पास ऑप्शन बहुत कम बचता है। जैसे आप ये क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, India European broad based trade and investment agreement, ये बहुत ज्यादा न्यूज में नहीं था, ये पहले न्यूज में था बिकॉज इंडिया यूरोप के साथ एफटीए साइन करने की बात कह रहा है, बट आप ऐसा नहीं कह सकते कि बहुत बर्निंग इशू था। तो यहाँ पे पांच क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें आपका हाथ तंग था, जिस पर आपके पास कंटेंट बहुत कम था, तो ऑटोमेटिकली सेक्शन टू का जो आपका परफॉर्मेंस रहेगा वो यहाँ पे लो हो जाता। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना, कोई भी सेक्शन इग्नोर नहीं करना था। मान लीजिए जो स्टैट को इग्नोर किए और सेक्शन टू सोचे बहुत अच्छा कर देते, तो सेक्शन टू में यहाँ पे गड़बड़ हो गया, स्टैट वैसे गड़बड़ हो गया, पूरा का पूरा पेपर ही उनका गड़बड़ हो गया था। बट वहीं आप मेरा पहला पॉइंट ध्यान में रखो, जो मैंने कहा था कि हमेशा अपना फाउंडेशन स्ट्रांग रखिए, अपना बेसिक स्ट्रांग रखिए। अगर वो चीज़ आपने स्ट्रांग रखी होती तो आप आराम से काफ़ी क्वेश्चन इसमें सॉल्व कर लेते। जैसे क्वेश्चन नंबर टेन की हम बात करते हैं तो इंडिया यूरोप की मैं बात कर रहा हूँ, और जैसा मैंने बताया था कि जो ये एग्रीमेंट है बाटिया, ये बहुत पहले से चला आ रहा है। आप कभी भी इंडिया यूरोप का रिलेशन पढ़ोगे तो उसमें ये चीज़ें हंड्रेड परसेंट पढ़ोगे। करंट अफेयर में भले नहीं था, बट एक बेसिक तैयारी जो होती है, इंडिया का रिलेशन मेजर पावर के साथ, चाहे यूरोप हो गया, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूएसए हो गया और नेबरिंग कंट्रीज हो गया, इनको आपको प्रिपेयर करके ही जाना है। तो जब आप इनको प्रिपेयर करोगे तो ऑटोमेटिकली काफ़ी इश्यूज जो है आपको वहाँ पता चलेंगे। जैसे आप यहाँ देखिए, ये मेरा इंडिया यूरोप का नोट है, ये ऑलमोस्ट दो साल पहले का नोट्स है।
और इसको मैंने अपने telegram channel पर अपलोड कर दिया है। आप इसको जाके डाउनलोड कर लीजिएगा और खुद देख लीजिएगा। मैंने तीन चार चीज़ें अपलोड की हैं, India Europe, India Japan, India Pakistan, India China, और भी जो नेबरिंग कंट्री के साथ रिलेशन है मैं अपलोड कर दूंगा। मेरे telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस नोट्स को देखिए, ये बेसिक नोट्स है, उनके रिलेशन के नोट्स हैं। यहाँ पे मैंने दो साल पहले नोट्स बनाया था, तो यहाँ पे क्लियरली लिखा था bilateral trade and investment agreement, और यहाँ पे सारी चीज़ें डिफाइंड है। तो वही मैं कह रहा हूँ कि किसी सेक्शन को आपको इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि भले ही आपके पास ऑप्शन मिलते हैं क्वेश्चंस में, बट कई बार होता है कि काफ़ी क्वेश्चंस हमको नहीं आते हैं, तो उसमें हम दूसरे सेक्शन में अच्छा करके कुछ कंपनसेट कर सकते हैं। और साथ ही हमेशा फ़ोन स्ट्रॉन्ग रखिए, कोई भी चीज़ें पढ़िए, कोई भी कंट्री के रिलेशन पढ़िए, तो उनके आसपास की सारी चीज़ें पढ़िए। सिर्फ ऊपर ऊपर से पढ़ के एग्जाम देने जाओगे तो मेंस कभी नहीं निकलेगा आपका। आपका तीसरा पॉइंट यह है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और ट्रेंड एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने ऑलरेडी आपके लिए दोनों चीज़ की वीडियो बना दी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, कितने क्वेश्चन आए हैं, कौन से क्वेश्चन कितने बार पूछे गए हैं, आप इसकी वीडियो जाके देख सकते हो, G S one, G S two दोनों का। और इस साल के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं उसकी वीडियो भी आप जाके देख सकते हो। और वो चीज़ मैंने based on the previous year trend बनाया है, क्योंकि जैसा आप ये देखो जी एस वन का पेपर है ये, प्रीवियस ईयर आप एनालाइज करते हो तो आपका जो हिस्ट्री का सेक्शन था बहुत ही प्यार से निकल जाता और बहुत ही अच्छा स्कोर कर सकते थे। संथाल जो था वो एक्सपेक्टेड था, बिरसा मुंडा भी एक्सपेक्टेड था, चंपारण एक्सपेक्टेड था, नेहरू का व्यूज़ भी एक्सपेक्टेड था, यहाँ पे आप देखिए पटना कलाम भी एक्सपेक्टेड था। इनमें भी आपको छः में से सिर्फ तीन क्वेश्चन करने हैं। बहुत क्वेश्चन ऐसे थे जो आपको आएंगे, बट इसमें आपको चूज करना होगा कि बहुत अच्छा मैं कौन सा क्वेश्चन कर लूँ। तो इतने चॉइस है यहाँ पे, इसलिए है आपके पास क्योंकि आपको सारी चीज़ें आती हैं। और ये तभी आएंगी जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालाइज करोगे और अपना जो एनर्जी है ना उसको ऐसे जगह अलॉट करोगे जहाँ से आपको ज़्यादा आउटपुट मिल सके। इसके बाद जी एस टू में आप आएंगे तो देखेंगे कि प्रेसिडेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रेसिडेंट गवर्नर हर साल पूछा जाता है, तो ये भी एक्सपेक्टेड था आपसे। इंडिया का जो फेडरल स्ट्रक्चर है प्रीवियस ईयर में कई बार पूछा जा चुका है, तो इसको आप इग्नोर कर ही नहीं सकते थे अगर आप जी एस टू की तैयारी कर रहे हो तो। आप इस क्वेश्चन को देखिए, अनइवन डेवलपमेंट के बारे में है। जब भी POLITY पढ़ोगे आप तो ऐसे क्वेश्चन हमेशा आपको देखने को मिलेंगे और कई बार बिहार को लेकर तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाकी स्टेट से पिछड़ा क्यों है, बाकी स्टेट के कंपैरिजन में बिहार इतना कंट्रीब्यूट क्यों नहीं कर पा रहा है। और भी आप देखोगे तो एक बीमारू स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है वो क्यों है। तो ये क्वेश्चन जो है, ये टॉपिक जो है वो एवरग्रीन टॉपिक है। आप प्रीवियस ईयर ट्रेंड एनालाइज करोगे तो ये सब क्वेश्चन जो है आपकी नज़रों से छूट ही नहीं सकते हैं। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रेलिवेंट है हर साल के लिए। 66 का आप देखिए, 64 का देखिए और 65 का देखिए, इन तीनों को देख के आप एक पैटर्न खुद बना सकते हो इस साल क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाकी मैंने आपको ऑलरेडी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कंपाइलेशन प्रोवाइड कर दिया है। ये साठ बासठ से लेके पूरा छाछठ तक का pdf है जी एस वन का, और ये जी एस टू का है। इसको मैंने अपने telegram channel पे डाल दिया, आप जाके डाउनलोड करिए, क्वेश्चंस के नेचर को देखिए और अपने दिमाग में एक फ्रेमवर्क बनाइए कि अगर ये क्वेश्चन 67 में आएगा तो मैं इसको कैसे टैकल करूंगा, क्या इसमें लिखूंगा। जो चौथी लर्निंग है वो ये है कि जो चार मेजर पोर्शन आते हैं जिनके मार्क्स ऐड होते हैं, G S one, G S two, optional और इंटरव्यू, इन चार में से एटलीस्ट आपको तीन में आउटशाइन करना होगा, तीन में अच्छा परफॉर्म करना होगा। जिन्होंने इन तीन में से दो में अच्छा परफॉर्म किया है, दो में अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, आप देखोगे या तो उनकी रैंक अच्छी नहीं आई है या तो उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। कुछ मार्कशीट आप देखें यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इनका जी एस वन में बहुत अच्छा स्कोर आया है, इनका इंटरव्यू में बहुत अच्छा स्कोर आया है, जी एस टू में एवरेज है बट पी एस I R में बहुत ही खराब स्कोर आया है। उसके बाद भी इनका सिलेक्शन हो गया था, इनका 541 आया था और शायद कट ऑफ जो था वो 537 था, जनरल की बात मैं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे तो इसमें आउटशाइन किया इन्होंने, यहाँ पे आउटशाइन किया है और यहाँ पे ये एवरेज थे और इसी वजह से इनका सिलेक्शन हुआ। बट यहाँ पे थोड़ा सा मार्क्स भी कम आता ना, तीन या चार मार्क्स कम आता तो यहाँ पे इनका सिलेक्शन नहीं होता। इसीलिए आपको कम से कम तीन में तो बहुत अच्छा परफॉर्म करना ही होगा और चौथे में आप थोड़ा सा कम भी करोगे तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है कि इनका जी एस वन में स्टेट में बहत्तर में से बहत्तर होगा, तभी इनका वन नाइन्टी थ्री आया है। और इसके बाद देखिए आप जी एस वन में इनका स्कोर देखिए, ठीक स्कोर है, एवरेज स्कोर है, बहुत अच्छा नहीं कहोगे। जी एस टू में देखिए बहुत एवरेज मार्क्स है, पबएड में देखिए एवरेज मार्क्स है और इंटरव्यू में भी इनका एवरेज मार्क है। इनका आप देख सकते हो फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ है। इन चारों में से किसी में भी इनका दस मार्क्स एक्स्ट्रा आता ना तो आराम से इनका सिलेक्शन हो जाता। इसके बाद आप ये देखिए इस रिजल्ट में आप देखेंगे तो इनका जी एस टू में एवरेज मार्क है, एंथ्रो में ठीक मार्क है, इंटरव्यू में ठीक मार्क है और जी एस वन में भी एवरेज मार्क है। इनका बाकी सब में एवरेज था बट एंथ्रो में इनका अच्छा मार्क्स था और इंटरव्यू में इन्होंने बहुत अच्छा स्कोर किया था। तो वही मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि आप सब में एवरेज करके सोचोगे कि आपका अच्छा रैंक आ जाएगा, आपका रैंक नहीं आएगा। कंपटीशन बहुत टफ है, लोग हर स्टेज पे आपको पीछे छोड़ने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं, तो उस हिसाब से आपको सब में एवरेज नहीं रहना है। अगर आप चाहते हो कि आपका लिस्ट में नाम हो तो चार में से एटलीस्ट तीन में बहुत अच्छा परफॉर्म करना होगा आपको, और उसमें आपको जी एस वन बहुत हेल्प करेगा। जी एस वन में आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। अपनी एनर्जी जी एस वन में थोड़ा ज़्यादा दीजिएगा बिकॉज यहाँ पे इनपुट टू आउटपुट रेशियो बहुत अच्छा है। आपको उतना इनपुट नहीं देना पड़ेगा बट आपका आउटपुट जो है बहुत अच्छा रहेगा अगर आपकी स्ट्रेटेजी अच्छी रहेगी तो। इसके बाद आप देखिए पांचवा पॉइंट यह है कि हमेशा एग्जाम में आपको सरप्राइज के लिए तैयार रहना है। आप सब कुछ पढ़ के जाएंगे, आप सारी तैयारी करके जाएंगे, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लिया, आपने ट्रेंड एनालाइज कर लिया है, आपने अपना ऑप्शनल पढ़ लिया, उसके बाद भी आपको दिमाग में ये रख के जाना है कि क्वेश्चन कुछ ना कुछ बाउंसर जरूर आएंगे। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल आप देख सकते हैं जी एस वन में, जो कि मैं बोल रहा हूँ बहुत स्कोरिंग है, बट देखिए क्या हुआ था उस साल। इन्होंने पूछ लिया था कि हरित भारत संकल्प मोबाइल ऐप के बारे में। अब बताइए आपको एक मोबाइल ऐप के बारे में लिखना है 400 वर्ड में, कितना मुश्किल होगा ये ऑन द स्पॉट टैकल करना। आप क्वेश्चन नंबर टेन देख सकते हो, जैसे मैंने बताया था कि बहुत एवरग्रीन क्वेश्चन नहीं था ये। उसी तरह आप ये देख सकते हो रोजगार योजना के बारे में लिखा था। आप यहाँ पे देखिए स्टारडस्ट वन पॉइंट दो के बारे में, तो यहाँ पे पाँच में से चार क्वेश्चन जो थे, तीन क्वेश्चन जो थे वो ऐसे ही थे कि इसको आप पहले से प्रिपेयर करके नहीं गए होगे। तो आपको एग्जाम में बाउंसर के लिए तैयार रहना है, आपको सरप्राइज के लिए तैयार रहना है और उस हिसाब से आपको टैकल भी करना है। जैसे मान लीजिए इस क्वेश्चन को आप लिखते तो ऐसा है कि आप थोड़ा सा इस ऐप के बारे में लिखते हैं, इसके बाद आप और चीज़ों के बारे में लिखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है Environment प्रोटेक्शन के लिए और सस्टेनेबिलिटी के लिए। तो आपको एग्जाम में जो बाउंसर है ऐसे ही टैकल करने होंगे। क्वेश्चन छोड़ के तो आप आ नहीं सकते हो कि मुझे नहीं आता तो यार मैं ये नहीं करता हूँ, मैं आठ में से सिर्फ छः करूँगा, सात करूँगा, ये तो आप कर नहीं सकते हो। आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना ही होगा।
बट जो नहीं आएगा उसको कैसे टैकल करोगे, उसको आपको ऐसे लिखना होगा, जो क्वेश्चन पूछा है उसके आसपास की चीज़ें लिखनी होंगी, उसकी पेरीफेरी की चीज़ें लिखनी होंगी, उस चीज़ से आप कुछ और चीज़ रिलेट कर पाओ तब भी लिखो। देखिए यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ मैं कि बीटिंग अराउंड द बुश करो, जो नहीं आ रहा वो भी लिख दो, उस चीज़ से आपको रिलेटेड लिखना है। आप खुद सोचिए इसका आंसर आप क्या लिखते हैं। अगर आप अभी बैठे हो और ये क्वेश्चन आपके सामने आ जाता तो आप क्या लिखते? नाइन्टी परसेंट ऑफ द लोग इसको छोड़ ही देंगे, इसको नहीं करेंगे। बट इसको आप तब छोड़ सकते हैं जब बाकी क्वेश्चन आपको आते हो। अगर बाकी क्वेश्चन आपको नहीं आते तो आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना ही होगा, आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना ही होगा। और लोगों ने टैकल किया है तभी मैंने आपको दिखाया कि 193 मार्क्स तक आए हैं। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख के या फिर 66 मेंस के पेपर को देख के क्या सीख सकते हैं, क्या सबक ले सकते हैं। बाकी जो मैंने बोला था कि मैं हिस्ट्री के नोट अपलोड कर दूंगा, आप ये देख सकते हो पूरी हिस्ट्री के नोट्स हैं, 40-50 पेज हैं, और जो मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए थे कल जो इस बार आ सकते हैं वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी यहाँ पे। उसी तरह ये आपका इंटरनेशनल रिलेशन का नोट्स है, कुछ चीज़ें मैं इसमें और ऐड करूँगा वो आपको ओवर द टाइम मिल जाएगा। और बाकी कुछ नोट्स आप देख सकते हैं, ये ऑकस का नोट्स है, ये आपका कास्ट सेंसस है, और भी जो करंट अफेयर के टॉपिक्स हैं मैं आपको telegram channel पे प्रोवाइड कर दूंगा।